बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लेक्चर नंबर 18 है mth646 partial differential equation का। ये लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने एक नया मेथड पढ़ा था जिसको कहते हैं crout's method. इसको lu decomposition भी कहते हैं या फिर फैक्टराइजेशन मेथड भी कहते हैं, ठीक है। मेन मकसद इस मेथड का क्या है कि जो हमारे पास मैट्रिक्स है ना, जो हमारे पास सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन है, उसको मैट्रिक्स बनाना है। मैट्रिक्स में बनाने के बाद हम लोगों ने क्या करना है, एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। एल एक्स की वैल्यू हम लोगों ने कैसे फाइंड करनी है, उसको डिकम्पोज करके, यानी कि जो मैट्रिक्स हमारे पास बन रहा है उसको lower and upper triangular matrices में कन्वर्ट करना है। Then हम लोगों ने क्या करना है, उसके स्टेप फॉलोज करने हैं, ठीक है। स्टेप फॉलो करने के बाद हम लोगों ने क्या करना है, एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। तो ये जो एग्जाम्पल है ना, एग्जाम्पल नंबर 11, इसमें आप लोगों को अगर पिछले लेक्चर में समझ नहीं ना आया तो इसमें इंशाल्लाह आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले जो हमारे पास सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन है ना, उसको चेक करना है कि ये हमारे पास स्क्वायर मैट्रिक्स बना रहा है या नहीं। उसको चेक करने का प्रोसीजर क्या है कि आप लोगों ने जो हमारे पास लीनियर इक्वेशन का सिस्टम है उसको देखें। यहाँ पे हमारे पास पहले में एक्स वन प्रेजेंट है, ठीक है, दूसरे में एक्स टू प्रेजेंट है, तीसरे में एक्स थ्री प्रेजेंट है और फोर इक्वेशन में हमारे पास एक्स फोर प्रेजेंट है। ये हमारे पास क्या होता है, डायगोनल एलिमेंट। अगर हमारे पास ये डायगोनल एलिमेंट प्रेजेंट है then हमारे पास ये क्या है, एक स्क्वायर मैट्रिक्स बन रहा है, ठीक है। तो ये हमारे पास फोर इक्वेशन है और इसके फोर के फोर डायगोनल एलिमेंट प्रेजेंट है, इसका मतलब हमारे पास ये क्या है, एक स्क्वायर मैट्रिक्स बन रहा है। नेक्स्ट स्टेप क्या है कि जो हमारे पास सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन है ना, उसको हम लोगों ने क्या करना है, मैट्रिक्स की फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ठीक है। अब ये जो सिस्टम है ये हमारे पास मैट्रिक्स बना रहा है, ये वाला, ठीक है। मैट्रिक्स इजीली बन जाएंगे। देखिए एक्स वन के साथ हमारे पास क्या है ए वन, एक्स टू के साथ क्या है सी वन, ठीक है। एक्स थ्री और एक्स फोर के साथ कुछ भी नहीं है, तो यहाँ पे ये पहली इक्वेशन में हमारे पास क्या है, ज़ीरो ज़ीरो है, ठीक है। दूसरी इक्वेशन में हमारे पास ती-, तीन वैल्यूज़ हैं, यानी कि एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री की, एक्स फोर की नहीं है, तो ये हमारे पास क्या है, ज़ीरो है। जो हमारे पास थर्ड इक्वेशन है उसमें हमारे पास क्या है, एक्स टू, थ्री और फोर की वैल्यूज़ हैं, ठीक है। एक्स टू, एक्स थ्री और फोर, यानी कि वन की वैल्यू ज़ीरो आ जाएगी। फोर इक्वेशन में हमारे पास एक्स थ्री और एक्स फोर की वैल्यू है, ठीक है, तो एक्स थ्री और एक्स फोर की वैल्यू ये आ जाएगी और एक्स वन और एक्स टू की वैल्यू हमारे पास ज़ीरो आ जाएगी। ये हमारे पास बन गया मैट्रिक्स ए, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं, ए से रिप्रेजेंट करते हैं। ये हमारे पास जो है ना, बाकी X one, X two, X three, ये वाले, ये हमारे पास एक्स को रिप्रेजेंट करता है और ये हमारे पास बी को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि A X is equal to B. ये मैट्रिक्स फॉर्म आ गई।
अब हमारे पास फर्स्ट स्टेप हो गया हमारा, ठीक है, मैट्रिक्स बना लिया। अब हमारे पास क्या है, सेकंड स्टेप। नेक्स्ट स्टेप है हमने क्या करना है, मैट्रिक्स ए को lower and upper triangular matrix में डिकम्पोज करना है, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गया नेक्स्ट स्टेप, इसको हम लोगों ने इक्वेशन ए का नाम दे दिया, ठीक है। अब देखें ये जो हमारे पास एल यू है, ठीक है, ए के बराबर है, हम लोगों ने ये कर दिया यहाँ पे पुट कर दिया इक्वेशन वन में, तो ये हमारे पास क्या हो गया, एल यू एक्स हो गया, ठीक है। अब हमारे पास देखें you x जो है इसको हमने लेट कर लिया, ये किसके बराबर है, वाई के। ये हमारे पास इक्वेशन बी आ गई, यानी कि you x बराबर है किसके, वाई के। ये हमारे पास इक्वेशन बी आ गई। इक्वेशन सी हमारे पास क्या आ गई, यानी कि you x की जगह पे हमने वाई पुट कर दिया, तो ये L Y is equal to B, ये हमारे पास तीन इक्वेशन आ गए, ठीक है। गौर से देखें, एक इक्वेशन ये है जिसको हमने फाइंड करना है, एक इक्वेशन ये है और एक इक्वेशन ये है। हमने क्या करना है, जो हमारे पास crout's method है, हमने इन तीन इक्वेशंस को फाइंड फाउंड करना है, ठीक है। सबसे पहले हमने क्या करना है, इसको फाइंड करना है, यानी कि एल और यू की वैल्यूज़ फाइंड करनी है, ठीक है। एल और यू की वैल्यूज़ हम लोगों ने सबसे पहले फाइंड करनी है। नेक्स्ट स्टेप में हम लोगों ने क्या करना है, वाई की वैल्यूज़ फाइंड फाइंड करनी है, ठीक है। यानी कि एल की वैल्यू हमारे पास आ गई ना, फिर हम लोगों ने क्या करनी है, वाई की वैल्यू फाइंड करनी है, यानी कि ये इक्वेशन नंबर जो सी है ना, इसको फाइंड करना है, ठीक है। इसको फाइंड करने के बाद हमारे पास वाई की वैल्यू आ गई, यानी कि ये वाई की वैल्यू आ गई, यू की हम लोगों ने पहले ही फाइंड कर ली थी। Then हमारे पास क्या है, जो मेन चीज़ है जिसकी हम लोगों ने वैल्यू फाइंड करनी है वो हमारे पास क्या है, एक्स, ठीक है। तो सबसे लास्ट में हम लोगों ने जो इक्वेशन बी है इसको फाइंड आउट करना है। यहाँ तक आ गई समझ। नेक्स्ट देखें, अब हम लोगों ने क्या किया, मैट्रिक्स ए को lower and upper triangular matrix में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। Lower and upper triangular matrix को में कन्वर्ट करने के बाद क्या किया, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। वो कन्वर्ट करने का तरीका मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि हम लोग अगर अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में हम लोग यहाँ पे डायगोनल डोमिने जो एलिमेंट है उनको अगर वन वन ले रहे हैं, ठीक है, तो लोअर में हम लोग L one L two L three L four लेंगे, ठीक है। अगर हम यहाँ पे U one U two U three U U four ले रहे हैं तो यहाँ पे हम क्या लेंगे, वन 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 पुट करेंगे, ठीक है। ये चीज़ होगी। अब देखिए बाकी के एलिमेंट जो हम लोगों ने पुट करने हैं, यहाँ पे देखें सी वन है, you one put कर दिया क्योंकि ये अपर है ना, ठीक है, तो इसमें U one U two U three ऐसी वैल्यूज पुट करनी है, ठीक है, जब हमने कन्वर्ट करना। अब यहाँ पे ज़ीरो है, यहाँ पे ज़ीरो पुट कर दिया, यहाँ पे ज़ीरो है, यहाँ पे ज़ीरो पुट कर दिया, यहाँ पे ज़ीरो है, यहाँ पे ज़ीरो पुट कर दिया, ठीक है। बाकी ये नीचे वाली वैल्यू ज़ीरो हो जाएंगी। लोअर में भी देखिए यहाँ पे B one B two sorry B two B three और बी फोर है, तो यहाँ पे ये हम लोगों ने पुट कर दिया, ठीक है। L one L two L three तो हमारे पास आ गया, ठीक है। तो नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट स्टेप में हम लोगों ने क्या करना है, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया। मल्टीप्लाई करने के बाद ये हमारे पास एल वन की वैल्यू क्या है, ए वन, ये इसके इक्वल आ जाएगा, ठीक है। ये चीज़ इसके इक्वल, ये चीज़ इसके इक्वल आ गई, ठीक है। अब हम लोगों ने यहाँ पे देखें ध्यान से ज़रा, एल वन और you one किसके बराबर है, सी वन के। एल वन you one का मल्टीप्लिकेशन जो है वो किसके बराबर है, सी वन के। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, एल वन की वैल्यू या फिर you one की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। लेकिन एल वन की वैल्यू हमारे पास क्या है, ए वन है, तो you one की वैल्यू हम फाइंड करेंगे तो ये आ जाएगा C one over L one, ठीक है। एल वन हमारे पास क्या है, ए वन। नेक्स्ट स्टेप यहाँ से देखें, यहाँ पे हम लोग एल टू की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। ये देखें L two is equal to है हमारे पास ए टू, यानी कि ए टू इक्वेशन के साइड पे A two is equal to B two U one plus L two. आप लोगों ने यहाँ से ये सारी के सारी वैल्यूज़ ऐसे ही फाइंड आउट करनी है, ठीक है। U one, U two, U three की, क्योंकि ये यू की वैल्यूज़ हमारे पास कितनी है, वन, टू और थ्री। एल की वैल्यूज़ कितनी है, वन, टू, थ्री, फोर। तो आप लोगों ने क्या करना है, L four, L one, L two, L three और एल फोर की वैल्यूज़ फाइंड करनी है और you one, you to और you three की वैल्यूज़ फाइंड करनी है, ठीक है। तो ये आराम से हो जाएगा आप लोग इनको, इन इक्वेशंस को यूज़ करते हुए, ठीक है। तो ये you one की वैल्यू आ गई, एल वन की, एल टू की, you to की, एल थ्री, you three और एल फोर, ये हमारे पास वैल्यूज़ आ गई। ये हमारा हो गया स्टेप कंप्लीट। अब लो, हम लोगों ने क्या करना है, इक्वेशन नंबर जो सी है ना, यानी कि L Y is equal to B, उसको हम लोगों ने सॉल्व करना है, ठीक है। तो ये हम लोगों ने क्या कर लिया, लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स ले लिया और उसके साथ हम लोगों ने वाई ले लिया, ठीक है। वाई को इंट्रोड्यूस करवा दिया, यानी कि Y one, Y two, Y three, Y four. तो ये जो हमारे पास बी की वैल्यू थी ना, ये हम लोगों ने वही पुट करनी है जो इक्वेशन में गिवन है, ठीक है, यानी कि D one, D two, D three, D four, ये पुट कर दी। अब हम लोगों के पास यहाँ से हम लोगों ने क्या किया था, L one, L two, L three और एल फोर की जो वैल्यूज़ फाइंड आउट की थी वो हम लोग यहाँ पे पुट करेंगे, ठीक है, यहाँ पे। तो ये हमारे पास Y one, Y two, Y three और वाई फोर की वैल्यूज़ आ जाएंगी, ठीक है, यानी कि ये भी यूज़ में आ गया हमारे पास, ठीक है। अब जो लास्ट स्टेप है हमारे पास, लास्ट इक्वेशन है U X is equal to Y, क्योंकि मेन चीज़ हमारे पास क्या है, एक्स, इसको फाइंड आउट करना है ना। अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स गिवन था, वाई की हम लोगों ने फाइंड आउट कर ली है, ठीक है। तो अब हम लोगों ने क्या करना है, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करना है एक्स के साथ और वाई की वैल्यूज़ हम लोगों ने फाइंड आउट कर ली है, ठीक है। तो यू की वैल्यू भी हमारे पास है, वाई की वैल्यूज़ भी हमारे पास है, हम इनको सिंप्लीफाई कर सकते हैं आराम से। इसको मल्टीप्लाई किया इसके साथ, इसको मल्टीप्लाई किया, मतलब जैसे हम लोग मैट्रिक्स की मल्टीप्लिकेशन करते हैं, ठीक है। X one is equal to आ गया।
This this and this, ठीक है। X one, x two, x three, x four हमारे पास आ गए, ठीक है। वाई फोर की जो वैल्यू हम लोगों ने यहाँ से फाइंड आउट की है ना, ये वाली, ये हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद वाई थ्री की वैल्यू या फिर सॉरी वाई की वैल्यू नहीं, हम लोगों ने u one, u two, u three की वैल्यू पुट करनी है, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा आराम से, ठीक है। तो हम लोगों ने एल यू डिकम्पोजिशन में एक्स की ही वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है, ठीक है। तो ये आप लोगों ने ऐसे ही करनी है। सबसे पहले क्या करना है, lower and upper triangular matrix वो बनानी है। उनको बनाने के बाद आपने क्या करना है, एल एल और यू की वैल्यूज़ फाइंड करनी है, ठीक है। ये आप लोगों ने फाइंड कर दी। अब आप लोगों ने क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में जो इक्वेशन नंबर सी है ना, उसको सॉल्व करके वाई की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। जब आप लोग वाई की वैल्यू फाइंड कर लेंगे ना, तब आप क्या करेंगे, u x is equal to y था, ठीक है। तो अब आप, आप लोगों ने यू को यानी कि अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करना है एक्स मैट्रिक्स के साथ। एक्स मैट्रिक्स के साथ जब आप उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो वो इज़ इक्वल टू किसके हैं, वाई के। तब आप क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू जो है वो फाइंड आउट कर सकते हैं आराम से, ठीक है। तो ये तीन स्टेप हैं, ईजिली आप लोग इसको सॉल्व करें, इंशाल्लाह ये हो जाएंगे। तो जो नेक्स्ट एग्जांपल है ना, एग्जांपल नंबर ट्वेल्व, बिल्कुल वैसे ही करनी है। यहाँ पे देखिए हमारे पास, मैंने आपको पहले भी बताया था कि आप लोगों ने कैसे चेक करना है कि ये हमारे पास जो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन है ये स्क्वायर मैट्रिक्स बना रहा है या नहीं। तो आप लोगों ने ऐसे चेक करना है कि फर्स्ट में हमारे पास फर्स्ट जो है डायगोनल एलिमेंट, सेकंड में सेकंड, थर्ड में थर्ड और लास्ट वाली इक्वेशन में यानी कि फोर्थ में फोर्थ डायगोनल एलिमेंट प्रेजेंट है। इसका मतलब है कि हमारे पास स्क्वायर मैट्रिक्स बन रहा है, ठीक है। तो ये हमारे पास सारी वैल्यूज़ ये किसकी हैं, बी की वैल्यूज़ हैं, ठीक है। X one, x two, x three, x four ये हमारे पास हैं और ये बाकी सारी हमारे पास मैट्रिक्स की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब आप लोगों ने क्या करना है, मैट्रिक्स फॉर्म में इसको कन्वर्ट कर लिया। मैट्रिक्स फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद ये हमारे पास ए मैट्रिक्स है, ये हमारे पास एक्स मैट्रिक्स है और ये हमारे पास बी मैट्रिक्स है, यानी कि A x is equal to B. Actually हम लोग मतलब जो भी हमारे पास पहले इसकी एग्जांपल थी crout's method के अलावा भी हम लोग क्या करते थे, एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी होती थी, ठीक है। तो हम लोग क्या करते थे, ए का इन्वर्स फाइंड कर लेते थे। लेकिन crout's method जो है उसने क्या किया है, हमें ये सिखाया है कि हम लोग जो गिवन मैट्रिक्स है ना उसको हम फैक्टर मतलब फैक्टराइजेशन उसकी अपर और लोअर में कन्वर्ट करके भी हम उसका इन्वर्स फाइंड, फाइंड किए बगैर भी हम एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो प्रीवियस जो लेक्चर्स थे हमारे पास, यानी कि पीछे वाले जो लेक्चर्स थे सेवनटीन से पीछे वाले, सिक्सटीन और उससे भी पीछे वाले जो लेक्चर्स थे, उसमें हम लोगों ने ए का इन्वर्स बारहा फाइंड आउट किया है, ठीक है। तो इसमें हम लोग एक्चुअली में वैल्यूज़ हमें इसकी चाहिए होती हैं, ठीक है, इसको हम लोग फाइंड आउट कर रहे होते हैं, ठीक है। तो हमें अब इसको फाइंड करने के लिए हम लोगों ने क्या किया है, crout's method को इंट्रोड्यूस करवाया। उसमें हम लोग क्या करते हैं, मैट्रिक्स को डिकम्पोज करते हैं। डिकम्पोज करने के बाद हम लोग क्या करते हैं, एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। फर्स्ट स्टेप हमारे पास क्या था कि हमने मैट्रिक्स को ये ए इज इक्वल टू है लोअर अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स का प्रोडक्ट, ठीक है, एक ये चीज़ फाइंड आउट करनी है यानी कि इक्वेशन ए। उसके बाद हम लोगों ने एल की जगह पे यहाँ पे ए की जगह पे एल यू पुट कर दिया, तो ये हमारे पास बन गई इक्वेशन नंबर टू। Then हम लोगों ने लेट कर लिया कि ये जो you x है ना ये किसके बराबर है, वाई के बराबर है, ये इक्वेशन नंबर बी आ गई, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, यहाँ पे हम वाई पुट कर देंगे तो L Y is equal to B, ये इक्वेशन नंबर सी आ गई। हम लोगों ने सिर्फ इन तीन इक्वेशन को फाइंड आउट करना है, सबसे पहले एल और यू की वैल्यूज़, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने क्या करनी है, वाई की वैल्यूज़ फाइंड करनी है, क्योंकि बी की तो गिवन है, एल की हम लोगों ने फाइंड आउट कर ली है, ठीक है। वाई की फाइंड करने के बाद हम यहाँ पे पुट करेंगे, यू की भी हम लोगों ने फाइंड आउट कर ली, यहाँ पे पुट करेंगे, फिर हम लोग क्या कर सकते हैं, एक्स की आराम से फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों ने इसको खुद से करना है नेक्स्ट में, ये सारा आप लोग करें इंशाल्लाह ये हो जाएगा, ठीक है। ये सारा का सारा प्रोसीजर प्रेजेंट है, आप लोग देख लेना इसको, बाकी आप लोग खुद से करेंगे इंशाल्लाह ये हो जाएगा। Thank you, take care, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।